तो हम करते हैं ग्रेविटेशन का एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसमें हमसे पूछा गया है how much would a 70 KG man weigh on the moon. तो हमने बताना है कि अगर एक मैन जिसका मास है 70 केजी उसका मून के ऊपर वेट कितना होगा, ये हमने बताना है। फिर इसके बाद में हमने ये भी बताना है कि उसका मास अर्थ के ऊपर एंड मून के ऊपर कितना होगा, ठीक है, ये भी बताना है। तो देखिए मास ऑफ मैन हमको दिया है, मास ऑफ मैन एम से हम डिनोट करेंगे मास को, तो मास ऑफ मैन हमको दिया हुआ है 70 केजी, करेक्ट। हमने वेट ऑन द moon बताना है, ठीक है, मैन का वेट ऑन द moon यानी कि आदमी का मून के ऊपर कितना वजन होगा ये बताना है। अब आपने याद रखना है कि यहां पर हमको दे रखा है acceleration due to gravity on moon, यानी कि मून के ऊपर acceleration due to gravity small g का जो वैल्यू है वो होता है 1.63 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो लिखते हैं ऑन मून, क्योंकि हम मून वाला क्वेश्चन कर रहे थे, ऑन मून, ठीक है। मास तो 70 केजी है मैन का, जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है स्मॉल जी है वो हमको गिवन है 1.63 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, करेक्ट। अब याद रखना है कि जो वेट होता है ना वो हमेशा एम जी होता है, क्या होता है, एम इंटू जी होता है। ये वेट ऑन मून निकाल रहे हैं अभी हम, ठीक है, ऑन मून वेट निकाल रहे हैं अभी हम। तो वेट निकालना है तो मास को लो, मास है 70 केजी एंड इसको acceleration due to gravity on moon यानी कि इस स्मॉल जी के साथ में यहां पर इंटू करना पड़ेगा। Acceleration due to gravity on moon हमें क्वेश्चन में गिवन है 1.63 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो जी की जगह पर आएगा 1.63 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो ये मून वाला जी ले लिया हमने यहां पर, क्योंकि हमने मून के ऊपर वेट निकालना है तो मून वाला जी यहां पर हमने ले लिया, स्मॉल जी, मून वाला स्मॉल जी ले लिया। हाँ, अब हमने 70 से इसको इंटू कर देना बस। तो कैसे करेंगे, तो याद रखो कि 7 से पहले इंटू कर लेते हैं इसको, 7 3 जा 21 का 1 2 कैरी हो जाएगा, 7 6 जा 42, 42 एंड 2 हो जाएगा 44, तो 4 आएगा यहाँ पर, ठीक है, और 4 यहाँ पर कैरी हो जाएगा। 7 1 जा 7 और 4 यहाँ पर 11 हो जाएगा, करेक्ट। अब यहाँ पर 0 है तो 10 से भी इंटू कर लेते हैं, यहाँ पर आ जाएगा one one four point, uh, one one four one zero आएगा। अब देखो दो नंबर के आगे यहाँ पर पॉइंट लगा हुआ है, तो हम यहाँ पर भी दो नंबर के आगे पॉइंट लगा लेंगे। हमने क्या किया, 70 से 163 को पहले इंटू किया तो आया 11410, फिर यहाँ पर दो नंबर के आगे पॉइंट था तो यहाँ पर भी हमने दो नंबर के आगे पॉइंट लगा लिया, तो वेट आ गया मून के ऊपर मैन का, मैन का वेट मून के ऊपर हमारे पास में आ गया 114.10 न्यूटन। तो weight of the man on the moon हमारे पास में आ गया 114.10 न्यूटन, ये आ गया मैन का वेट ऑन द moon. अब देखो याद रखना, उसने आगे पूछा है कि what would be the mass on the earth, तो जो आदमी है उसका मास ऑन द अर्थ कितना होगा and mass on the moon कितना होगा। अपने याद रखना है, आपने अच्छी तरीके से याद रखना है कि मास कभी भी नहीं बदलता, किसी भी ऑब्जेक्ट का मास, ठीक है, वो कभी भी नहीं बदलता। अगर आप प्लेस बदल भी रहे हो, जगह को बदल भी रहे हो, तो मास कांस्टेंट रहता है, ठीक है। नंबर ऑफ पार्टिकल्स उसमें हमेशा कांस्टेंट रहते हैं, तो मास हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो हम लिखेंगे सिंस Mass of object never change place to place, place to place वो चेंज नहीं होता है, इसलिए mass on earth and mass on moon, है ना, मास ऑन मून किसका, मैन का, वो बराबर ही रहेगा और कितना रहेगा, 70 केजी ही रहेगा। जो केजी में होता है वो मास होता है। तो मैन का जो मास है on the earth and mass on moon क्या रहेगा, बिल्कुल सेम रहेगा, बराबर रहेगा। कितना रहेगा, 70 केजी ही रहेगा, क्योंकि वो बदलता ही नहीं है। ठीक है, तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो आपने अच्छी तरीके से याद रखना है कि अगर हमें वेट निकालना है मून के ऊपर तो हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लेंगे 1.63 या जो भी क्वेश्चन में गिवन होगा। ठीक है, लेकिन अगर यही वेट हमने निकालना होता है ऑन द अर्थ, अगर मैन का वेट निकालना होता ऑन द अर्थ, तो हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तब क्या लेते, तब हम लेते 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, अच्छी तरीके से याद रखना है।